हेलो एंड वेलकम, स्वागत है आप लोगों का। मेरा नाम है Gaurav Sharma और MPPSC के इस ऑफिशियल चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Gaurav Sharma MPPSC, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही आप इसको ज्वाइन करेंगे तो सारी अपडेट्स और सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। और इसके अलावा एक हमारा इनिशिएटिव है Unacademy प्लस, इसकी कीमतें बढ़ने वाली हैं। इनको बढ़ने से पहले आप Unacademy प्लस को GAURAVLIVE कोड के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा जो एक इनिशिएटिव है, इसके थ्रू हम कुछ कॉन्सेप्टों पर चर्चा करेंगे, कुछ चीजों पर आपसे बातें करेंगे। आज के हमारे दो मुद्दे हैं, इन पर हम लोग देखते हैं क्या मतलब कौन-कौन से मुद्दे हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो एक छोटा सा <clears throat> मुद्दा ये है कि सरकार की तरफ से अभी जो बजट आया था, इस बजट में बोला गया था उन्होंने कि जो ओल्ड आपके पास कोल कंपनियां हैं, कोल मतलब जिनसे हम लोग ऊर्जा का उत्पादन करते हैं, इन कंपनियों को सरकार क्लोज करना चाहती है, सरकार इनको बंद करना चाहती है। तो इनको बंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या इनका समाधान हो सकता है, इस पे हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए सरकार क्या कहती है कि जो आपके पास ऐसी कंपनियां जिनको 25 साल हो चुके हैं, 25 इयर्स हो चुके हैं, इन कंपनियों को बंद करना अब उचित है। उसके पीछे कारण क्या है? ये कहते हैं कि पहला कारण है इसकी जो दर है, विद्युत उत्पादन की दर है, ये बहुत ज्यादा आपके पास हो गई है। दूसरा कारण क्या है, ये कहते हैं कि कार्बन जो उत्सर्जन है, ये कार्बन उत्सर्जन की दर भी आपके पास बहुत ज्यादा हो गई है। और तीसरा कारण ये है कि जो बिजली उत्पादित करते हैं उसकी जो मात्रा है, ये मात्रा भी आपके पास यहां पर कम हो चुकी है। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे मान लो कार्बन उत्सर्जन की दर अगर ज्यादा हो गई है तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक स्कीम चलती है, पॉल्यूशन कंट्रोल करने वाले आपके पास इक्विपमेंट आते हैं। हम इन इक्विपमेंट की सहायता से पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं। इन इक्विपमेंट का यूज करके आप पॉल्यूशन का कम कर सकते हैं। लेकिन सरकार ये कहती है कि पहले से ही तो विद्युत का उत्पादन कम हो गया है, उत्पादन कम हो गया है मतलब हमको बिजली महंगी पड़ने लगी है। अगर इसमें इक्विपमेंट और लगाएंगे तो बिजली और महंगी पड़ने लगेगी, इसीलिए इसको हमको बंद कर देना चाहिए। आपके मेंस में अगर क्वेश्चन आया कि जो पुरानी कोल कंपनियां हैं, इन कंपनियों को बंद करना क्यों उचित है, इसके पीछे कारण दीजिए, तो आप लोग बता सकते हैं कि पुरानी जो कंपनियां हैं अब इनमें जो विद्युत है ये महंगी पड़ती है, कार्बन उत्सर्जन की दर ज्यादा हो गई है, इससे पॉल्यूशन कंट्रोल सॉरी हमारा जो वातावरण है ये प्रदूषित हो रहा है, जो विद्युत की उत्पादन करते हैं, जैसे मान लीजिए पहले 50 मेगावाट उत्पादित करते थे, तो धीरे धीरे इनकी क्षमता कम होने जाती है क्योंकि मशीनें वगैरह सब पुरानी हो जाती हैं, तो धीरे धीरे ये तो कंसेप्ट है कि इनकी क्षमता कम हो जाती है। पॉल्यूशन कंट्रोल करने वाले इक्विपमेंट्स को लगाएंगे तो खर्चा और बढ़ जाएगा, मतलब ओवरऑल बिजली हमको महंगी मिलेगी, तो इनको बंद करना आपके पास क्या है, उचित है। लेकिन देखो, अगर सरकार कहती है कि हर एक कंपनी को हम बंद कर दें, ये तो बिल्कुल गलत है। गलत क्यों है, कारण समझिए। जैसे देखो, हम कुछ कंपनियों के एग्जाम्पल की बात करते हैं। मान लीजिए हमारा जो विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट है, मध्य प्रदेश का विंध्याचल थर्मल प्लांट की हम लोग बात करते हैं, या आपके पास जो सिंगरौली पावर प्लांट आपके पास है, इस सिंगरौली पावर प्लांट की हम लोग बात करते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे पावर प्लांट हैं जो पिछले 30 सालों से पावर को जनरेट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इनका जो विद्युत है, इनसे जो पावर हमको मिलती है, ये पावर उतनी महंगी नहीं है जितनी आपके पास दूसरे प्लांटों से पड़ती है। तो ऐसा इनके पास क्या है कि विद्युत हमको महंगी नहीं पड़ रही है, या ऐसा हम क्या कर सकते हैं जिससे इन प्लांटों को बंद करना ना पड़े। सरकार का कहना यह है कि अगर हम प्लांटों को बंद कर देंगे तो एक तो एनवायरमेंटल प्रॉफिट हमको होगा, दूसरा जो इकोनॉमिक है ये इकोनॉमिक लाभ भी हमको होगा। तो ये किस आधार पर करना चाहिए या इसके परिणाम क्या-क्या आ सकते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। देखो, ये जो प्लांट है इनमें विद्युत महंगी क्यों नहीं पड़ रही है, क्योंकि ये सारे के सारे जो प्लांट है इनके पास जो रॉ मटेरियल है, ये रॉ मटेरियल आपके पास क्या है, बिल्कुल पास में है, कच्चे माल की उपलब्धता है, और कच्चे माल की उपलब्धता है तो ये ज्यादा महंगा इनको नहीं पड़ता है। इसीलिए यहाँ पर बिजली की जो दर है अभी भी आपके पास कम है, मतलब उतनी महंगी नहीं पड़ती जितनी हमें जो कुछ पुराने प्लांटों से महंगी पड़ रही है। तो एक सॉल्यूशन क्या हो सकता है कि हम नए प्लांटों को जहां भी लगाएं, रिसोर्सेस के पास में लगाएं, जहां पर कच्चा माल इनको मिल सके। तो पहला कारण। दूसरा क्या है कि अगर मान लीजिए हम इन कंपनियों को बेच देते हैं तो बेचने के बाद भी इनसे हमको उतना ज्यादा टोटल पैसा नहीं मिलेगा जितना सरकार सोच रही है, क्योंकि बंद करने के बाद फिर नई कंपनियां आपको लगानी पड़ेंगी। तो हर कंपनी को नहीं बेच सकते हैं ना, तो सरकार को क्या करना चाहिए, सरकार को उन कंपनियों की समीक्षा करनी चाहिए, एक गहरी केस स्टडी करना चाहिए कि जो लॉस में चल रहे हैं इनमें कोई समाधान किया जा सकता है क्या। जैसे अगर हम लोग पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट की बात करें, जो पॉल्यूशन को कंट्रोल करेंगे, ऐसे इक्विपमेंट की कीमत देखना चाहिए सरकार को कितनी है, और फिर इनको लगाने के बाद कितना महंगा हमको ये पड़ रहे हैं।
अगर किसी जगह लगाने से प्रदूषण की दर कम हो रही है, अगर किसी जगह कोई भी ऐसे तरीके अपना सकते हैं जिससे विद्युत उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है, तो बेचने की बजाय इन तरीकों पर सरकार को काम करना चाहिए। क्योंकि देखो बेचना, सॉरी इनको बंद करना एक कोई सॉल्यूशन नहीं है, हम अच्छे के लिए कर रहे हैं, पता चला इसके परिणाम दूसरे आपको देखने को मिल गए। क्या देखने को मिल गए? जैसा मान लीजिए जिनसे यहाँ पर पावर सप्लाई होती है, वो पावर सप्लाई का आप क्या करोगे? तो पहले आपको अपनी जो विद्युत उत्पादन है, एनर्जी जो प्रोडक्शन है, इस एनर्जी प्रोडक्शन को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। आपके पास जो रिन्यूएबल एनर्जी है, इस रिन्यूएबल एनर्जी की क्षमता को आपको चेक करना पड़ेगा और एक अच्छी मॉनिटरिंग आपको करना चाहिए, बेहतर मॉनिटरिंग आपको करना चाहिए कि जिसको बंद करना जरूरी है उसको बंद करिए। सारी कंपनियों को बंद करने का फैसला लेके किसी दूसरे ट्रबल में, किसी दूसरे परेशानी में हम नहीं चले जाएं, क्योंकि पर्यावरणीय और आर्थिक हितों का ध्यान में रखकर आप कंपनियों को बंद कर रहे हैं। जिनसे लाभ नहीं हो रहा है उनको कर देना चाहिए और जिनसे घाटा हो रहा है, अगर घाटे को दूर कर सकते हैं तो दूर करने के उपाय आपको करना चाहिए। तो मेंस में अगर आपका क्वेश्चन आएगा तो आप लोग क्या लिखेंगे कि किसी भी पुरानी कोल कंपनी को बंद करने के पीछे निम्नलिखित कारण है। बंद करने से पहले सरकार को इन बिंदुओं पर चर्चा करनी चाहिए और लास्ट में कंक्लूजन में क्या लिख देंगे कि सरकार को सभी कंपनियों को बंद करने की बजाय एक मीटिंग बनानी चाहिए, एक कमेटी बनाना चाहिए, कमेटी रिपोर्ट तैयार करे, हर एक कंपनी की परफॉर्मेंस चेक करे, वहां पर क्या सुधार किया जा सकता है। इसके बाद ऐसी कंपनियां जो सुधारी नहीं जा सकती हैं, जिसमें कोई सुधार नहीं हो सकता है, सिर्फ उनको यहां पर बंद करना चाहिए।